International Trade, इंटर यानी कि between two or more things, national means country and trade means व्यापार, यानी कि buying and selling of goods and services. तो जब ये ट्रेड वाली एक्टिविटी यानी कि जो buying and selling of goods and services है, ये दो या दो से अधिक कंट्री के बीच में की जाती है buying and selling of goods and services, तो उसी को International Trade कहा जाता है। हम सभी इंडिया में बैठे हैं और इंडिया में Samsung, Apple, M I, Motorola, Nokia, Lenovo, Oppo, इन सभी ब्रांड्स का यूज़ करते हैं। और ये आपको पता है कि ये सारी की सारी ब्रांड्स क्या हैं, फॉरेन की हैं। ये सारी की सारी ब्रांड्स फॉरेन की हैं, फॉरेन कंपनीज़ की हैं, लेकिन आप इसको इंडिया में बैठकर इनको जो है यूज़ कर सकते हैं। क्यों? Because of international trade, क्योंकि फॉरेन कंट्री हमारी कंट्री को ये प्रोडक्ट सेल करती है, फॉरेन कंट्री हमें सेल करती है और हम जो है बाई करते हैं। इसी तरीके से अगर आप गाड़ियों में देखें तो बी एम डब्ल्यू हो गई, फोर्ड हो गई, ये सब क्या है, ये जर्मनी की हैं और जर्मनी जो है वो हमारे कंट्री यानी इंडिया को ये सारी गाड़ियाँ जो है वो सेल करती हैं। तो हम जर्मनी से परचेज करते हैं, जर्मनी हमें सेल करती हैं और इसी को International Trade कहा जाता है। यानी कि जब दो या दो से अधिक नेशन, दो या दो से अधिक कंट्री आपस में बाइंग एंड सेलिंग करती हैं गुड्स और सर्विसेज की, तो वही चीज़ International Trade कहलाता है। तो International Trade क्या हो गया? The exchange of goods and services, यानी कि trade among countries across national boundaries is known as international trade. तो यानी कि जब दो या दो से अधिक कंट्री आपस में ट्रेड करती हैं, गुड्स और सर्विसेज को एक्सचेंज करती हैं, तो उसी को International Trade कहा जाता है। अब देखिए क्या होता है कि कोई भी कंट्री इतना सेल्फ सफिशिएंट नहीं होता है कि वो सारे के सारे प्रोडक्ट्स जो है अपने यहाँ पर प्रोड्यूस कर ले, अपने यहाँ पर डेवलप कर ले। No country can be self sufficient in producing all the goods and service required by it. So the countries need to trade to obtain commodities they can not produce themselves और they can purchase elsewhere at a lower price. तो इस केस में क्या होता है कि जो कंट्रीज़ हैं उनको अगर किसी कमोडिटी की रिक्वायरमेंट है जो कि वो खुद प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे हैं, तो वो उस केस में क्या करते हैं कि ऐसी कंट्री के पास जाएँगे जो उस कमोडिटी को प्रोड्यूस कर सकता है और वहाँ से वो परचेज कर लेंगे। क्लियर? जैसे कि यूएसए में है तो यूएसए में राइस या वीट जो है वो कम क्वांटिटी में प्रोड्यूस होता है, तो उस केस में क्या करती है यूएसए इंडिया से, चाइना से एक्सपोर्ट कर लेती है राइस और वीट को। क्लियर? इसी तरीके से दूसरा पॉइंट क्या है कि अगर आप प्रोड्यूस कर भी ले रहे हो लेकिन आपके प्रोडक्शन की कॉस्ट ज़्यादा है as per compare to other country, यानी कि सपोज कि जो कंट्री है, एक कंट्री है वो मोबाइल को दस हज़ार रुपये में बना रही है, कॉस्ट जो मोबाइल है बनाने की आ रही है उस कंट्री में दस हज़ार रुपये, वहीं पर कोई दूसरी कंट्री है वहाँ पर उसी मोबाइल को बनाने की कॉस्ट पाँच हज़ार रुपये आ रही है, तो वो कंट्री क्या करेगा, अपने यहाँ पर ना बना के उस कंट्री से परचेज कर लेगा। क्लियर? तो इसलिए क्या हो रहा है, International Trade हो रहा है। तो वो कमोडिटी जो कंट्री अपने यहाँ पर नहीं बना पाती है वो दूसरे कंट्री से मंगवा लेती है, तो International Trade होता है। वो प्रोडक्ट, वो कमोडिटी जो अपनी कंट्री अपने यहाँ पर ज़्यादा प्राइस में बना रही है लेकिन दूसरे कंट्री में सस्ते में अवेलेबल है तो वो वहाँ से मंगवा लेती है। तो इसीलिए International Trade जो है वो होता है। यहाँ पर दो कंट्री हैं, एक कंट्री क्या करेगी, अपने गुड्स को सर्विसेज को दूसरे कंट्री को सेल करेगी और दूसरी कंट्री क्या करेगी, किसी दूसरे कंट्री के गुड्स को सर्विसेज को परचेज करेगी। तो जब कोई कंट्री अपने यहाँ पर बनाए गए गुड्स को किसी दूसरे कंट्री को सेल करती है तो इसको कहते हैं export. The act of selling domestically produced goods to international consumer is known as exportation. यानी कि जब इंडिया अपने यहाँ पर कोई प्रोडक्ट बनाए और उस प्रोडक्ट को बनाकर किसी दूसरे कंट्री में सेल करे तो उसको एक्सपोर्ट कहते हैं। जैसे कि इंडिया जो है रिफाइंड पेट्रोलियम हो गया, ज्वेलरी हो गया, राइस हो गया, ये सब एक्सपोर्ट करते हैं, यानी कि दूसरे कंट्री में सेल करती है। मोस्ट कॉमन जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पर इंडिया एक्सपोर्ट करती है, US, United Arab Emirates, China, Bangladesh, Hong Kong, इन जगहों पर जो है इंडिया अपने यहाँ पर बनाए गए चीज़ों को, अपने यहाँ पर प्रोड्यूस किए गए चीज़ों को एक्सपोर्ट करती है। क्लियर। इसी तरीके से दूसरा टर्म आता है import. The act of purchasing goods from a foreign country in order to sell them domestically is known as importation. यानी कि जब इंडिया किसी दूसरे कंट्री से कोई प्रोडक्ट परचेज करे अपने यहाँ पर सेल करने के लिए तो उसको हम क्या कहते हैं, इंपोर्ट कहते हैं या फिर इंपोर्टेशन कहते हैं। जैसे कि इंडिया में crude oil, coal, gold, electronic items, ये सब क्या है, ये सब इंपोर्ट किए जाते हैं, किसी दूसरी कंट्री से अपने यहाँ पर मंगवाए जाते हैं। क्लियर। जैसे कि यूएसए, चाइना, यूएई, सऊदी अरब, इन सबसे जो है हम क्रूड ऑयल हो गया, सऊदी अरब से हम क्रूड ऑयल ले रहे हैं, कोल, गोल्ड, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हम चाइना से देखिए, maximum China electronic item China से बनकर आ रहा है, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। तो एक्सपोर्ट क्या हुआ, एक्सपोर्ट तब हुआ जब इंडिया अपने यहाँ पर बनाए गए प्रोडक्ट को किसी दूसरे कंट्री में सेल कर रहा हो तो उसको एक्सपोर्ट करेंगे। वहीं पे इंडिया जब अब किसी दूसरे कंट्री से कोई प्रोडक्ट परचेज करता है और अपने यहाँ पर आकर लाकर बेचता है तो उसको हम इंपोर्ट कहते हैं। क्लियर। एक्सपोर्ट बाहर भेजना, इंपोर्ट बाहर से अपने यहाँ पर मंगवाना। क्लियर। अब बात कर लें कि International Trade क्यों किया जाता है, रीज़न क्या है इसके पीछे, क्यों International Trade किया जा रहा है। तो हमने पहले ही बता दिया कि कोई भी कंट्री इतना सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती है कि वो सारे प्रोडक्ट यहाँ पर बना ले, या फिर हो सकता है कि कंट्री जो अपने यहाँ पर प्रोडक्ट बना रही है उसकी कॉस्ट ज़्यादा है as per compare to other countries, तो इस केस में क्या करती है कि वो कंट्री जो है दूसरे कंट्री से अपने प्रोडक्ट को, उस कमोडिटी को परचेज कर लेती है। तो countries can not domestically produce all the goods and services that each individual consumer wants and need. तो हर कंज्यूमर, किसी भी कंट्री में जो कंज्यूमर्स हैं उनकी जो भी नीड है, वांट्स हैं, उनको फुलफिल करने के लिए सभी प्रोडक्ट कंट्री खुद नहीं बना सकती है। क्यों? क्योंकि जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, यानी कि land, labour, capital, natural resources, ये जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं ये जो है डिफरेंट कॉम्बिनेशन में अलग-अलग एरिया में प्रेजेंट होते हैं। आप देखिए सऊदी अरब में पेट्रोलियम बहुत, क्रूड ऑयल बहुत ज़्यादा वहाँ पर क्वांटिटी में मिलता है, लेकिन बाकी कंट्रीज़ में देखेंगे तो वहाँ पर कम पाया जाता है, या फिर कुछ कंट्री ऐसी है जहाँ पर क्रूड ऑयल मिलता ही नहीं है। तो यानी कि जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है ये डिफरेंटली जो है कॉम्बिनेशन में अलग-अलग जगहों पर, अलग-अलग ज्योग्राफिकल लोकेशन पर अवेलेबल होते हैं। चाइना में जाइए तो लेबर की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा है, लेबर कॉस्ट कम है। इंडिया में लेबर कॉस्ट कम है, तो यानी कि इंडिया में, चाइना में लेबर आसानी से अवेलेबल है, लेकिन अदर कंट्रीज़ में लेबर नहीं है। कैपिटल की बात करें तो इंडिया में या फिर पाकिस्तान में चले जाइए या फिर जो है श्रीलंका में चलिए, वहाँ पर कैपिटल की कमी है, यानी कि जो पैसे की कमी है, लेकिन किसी दूसरे कंट्री में जाइए, यूएस में चलिए तो वहाँ पर कैपिटल ज़्यादा अमाउंट में है। तो यानी कि अलग अलग जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है वहाँ वो अलग अलग कंट्रीज़ में अलग अलग अमाउंट में अलग अलग कॉम्बिनेशन में अवेलेबल हैं। तो कहीं पर कोई प्रोडक्ट सस्ता बन रहा होगा तो कहीं पर कोई प्रोडक्ट महँगा बन रहा होता है। क्लियर। कहीं पर नेचुरल रिसोर्सेज अवेलेबल है, कहीं पर कोई नेचुरल रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है। तो इसी वजह से कुछ कंट्रीज़ किसी प्रोडक्ट को बनाने में ज़्यादा स्पेशलाइज होती हैं, कुछ कंट्रीज़ किसी प्रोडक्ट को बनाने में कम स्पेशलाइज होती हैं। तो इस वजह से International Trade वहाँ पर होता है। So each country is endowed with different combination of these factor, यानी land, labour, capital, and therefore each country is capable of producing different combination of goods and services. तो जब अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन के कॉम्बिनेशन है तो अलग-अलग कंट्रीज में अलग-अलग प्रोडक्ट्स जो है वो बनाए जा सकते हैं। So when domestic production is greater than domestic demand for a good, excess production is traded on the international market. तो जब किसी कंट्री में वहाँ की जो डिमांड होती है पब्लिक की, उसको फुलफिल करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्शन होता है उसको क्या कर दिया जाता है, उसको किसी दूसरे कंट्री में सेल कर दिया जाता है, इंटरनेशनल मार्केट में उसको सेल करने के लिए अवेलेबल करा दिया जाता है। तो इसीलिए International Trade जो है वो होता है। तो यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर आ गए कि सभी कंट्रीज जो है इतना सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती कि वो सारे प्रोडक्ट बना लें, या फिर अगर वो कोई प्रोडक्ट बना रही होती है तो दूसरे कंट्रीज में वो प्रोडक्ट सस्ते में बन रहा होता है। और ये सारा खेल because of factor of production की वजह से होता है कि कुछ कंट्रीज में जो है लैंड ज़्यादा होगी तो कुछ कंट्री में जो है नेचुरल रिसोर्सेज अवेलेबल होंगी, कुछ कंट्री में कैपिटल होंगे। तो कहीं पर भी सारी चीज़ें एक साथ नहीं मिल पाती हैं। तो क्या होता है कि कुछ कंट्रीज़ किसी प्रोडक्ट को बनाने में स्पेशलाइज्ड होंगी, कुछ कंट्रीज़ किसी प्रोडक्ट को बनाने में स्पेशलाइज्ड होंगी। जैसे चाइना में इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो है वहाँ पर सस्ते में मिल जाता है, इंडिया में राइस वीट का प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, यूक्रेन में वीट का प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो यहाँ पर ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, वो स्पेशलाइज्ड है उस चीज़ में, क्योंकि वहाँ पर फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन उस तरीके से है। और वो क्या करते हैं कि अपने कंट्री की डिमांड को फुलफिल करने के बाद दूसरे कंट्रीज़ में इस प्रोडक्ट को सेल कर देते हैं। तो International Trade जो है वहाँ पर होता है। अब बात कर लें International Trade के टाइप्स की, तो International Trade जो है ब्रॉडली इसको हम टू कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है bilateral trade और एक होता है multilateral trade. तो bilateral trade कहने का मतलब क्या हो गया, trade done by two countries with each other, यानी कि जब दो कंट्री आपस में ट्रेड करते हैं, आपस में बाइंग एंड सेलिंग करते हैं, तो उसको bilateral trade कहते हैं। They enter into agreement to trade specified commodity amongst them, यानी कि उनके बीच में क्या होता है, एग्रीमेंट होता है। एग्रीमेंट होता है दोनों कंट्री के बीच में, साइन किया जाता है और उनके ऊपर जो है उस एग्रीमेंट में ये चीज़ मेंशन होती है कि किस कमोडिटी को जो है वो एक्सचेंज करेंगे। For example country A may agree to trade some raw material with agreement to purchase some other specified item from country B और वाइस वर्सा। सपोज कि कंट्री ए है तो कंट्री ए कहती है कि हम जो है कंट्री बी से मोबाइल परचेज करेंगे, उसके बदले कंट्री बी जो है वो हमसे कोई भी प्रोडक्ट की या फिर कोई भी रॉ मटेरियल जो है वो कंट्री ए से परचेज करेगा। तो ये जो है bilateral trade कहलाता है, इसको हम बायलेटरल एग्रीमेंट भी कह सकते हैं। इसी तरीके से दूसरा है multilateral trade. तो मल्टीलेटरल नाम से क्लियर है कि मल्टीलेटरल यानी कि यहाँ पर दो से अधिक कंट्रीज के साथ ट्रेडिंग की जाती है। तो multilateral trade is conducted with many trading countries, the same country may trade with a number of other countries, यानी कि इंडिया जो है वो यूएसए के साथ भी ट्रेडिंग कर रही है, चाइना के साथ भी ट्रेडिंग कर रही है, और जो है सऊदी अरब के साथ भी जो है ट्रेडिंग कर रही है। तो multilateraltrade जैसे कि U S M C A आपने सुना होगा, United States Mexico Canada agreement. तो यूनाइटेड स्टेट, मैक्सिको और कनाडा, ये क्या है, तीन कंट्री हैं और इन्होंने एग्रीमेंट कर रखा है और ये तीनों आपस में जो है ट्रेडिंग एक्टिविटीज़ परफॉर्म करती हैं। तो इसको हम क्या कहेंगे, multilateraltrade एग्रीमेंट भी कहते हैं या फिर multilateraltrade कहते हैं। तो अगर हम बात कर लें international trade की बेनिफिट्स की, तो बेनिफिट्स क्या हो गया कि सबसे पहले चीज़ फॉरेन करेंसी यानी कि इनकम जनरेट होता है यहाँ पर। Exchange of factor of production, यहाँ पर आप फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन को एक्सचेंज करते हो। किसी कंट्री में रॉ मटेरियल नहीं है तो जो है एक कंट्री दूसरे कंट्री को रॉ मटेरियल से सेल कर देती है। लेबर की कमी है तो लेबर जो है वहाँ पर पहुँचाया जा रहा है। तो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन का एक्सचेंज होता है international trade के जरिए। एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, बहुत सारे जो है अब क्या है कि जो अलग-अलग फॉरेन कंपनीज हैं वो अलग-अलग कंट्रीज़ में अपने ब्रांच खोलती हैं, अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट खोलती हैं, तो उसके लिए जो है उनको जो है रिक्वायरमेंट होती है लैंड्स की, लेबर की, कैपिटल की, तो एम्प्लॉयमेंट जनरेट होता है। इफेक्टिव यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, जो रिसोर्सेज हैं उसका इफेक्टिव यूटिलाइजेशन हो रहा है। कई सारी ऐसी कंट्रीज़ होती हैं जिनके पास टेक्नोलॉजी नहीं होता है, तो वहाँ पर टेक्नोलॉजी ले जाकर वहाँ के रिसोर्सेज को, अ, अ, यूज़ करके जो है अच्छे से प्रोडक्शन को इंक्रीज़ किया जाता है। More choices to consumers, consumers के पास अब क्या है, ज़्यादा चॉइसेस हैं भाई। international trade हो रहा है तो जो कंज्यूमर है, इंडिया के कंज्यूमर हैं, तो इंडिया के प्रोडक्ट के अलावा अब उनके पास जो है अदर कंट्रीज़ में जो प्रोडक्ट बन रहे हैं उनको भी जो है उनके पास चॉइसेस होते हैं कि वो भी वो परचेज कर सकें। Rise in standard of living, अब जो है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी जो है वो इंक्रीज हो रहा है। क्यों? क्योंकि कस्टमर के पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, बहुत सारे वेल डेवलप्ड और जो है मॉडर्न टेक्नोलॉजी अवेलेबल है, मॉडर्न जो है प्रोडक्ट्स अवेलेबल है जिसको यूज़ कर सकते हैं। इकोनॉमिक ग्रो करती है और डोमेस्टिक मोनोपोली जो है वो रिड्यूस होती है। डोमेस्टिक मोनोपोली रिड्यूस होने का मतलब कि ये नहीं कि आ, इंडिया के लोग हैं तो सिर्फ इंडिया के ही प्रोडक्ट परचेज करना है, नहीं, आपको जो है चॉइसेस है कि आप जो है अदर कंट्री के प्रोडक्ट भी परचेज कर सकते हैं। डोमेस्टिक मोनोपोली कब होती कि जब आपके पास सिर्फ अपने ही कंट्री के प्रोडक्ट को परचेज करने का ऑप्शन है, बाकी अदर कंट्रीज के प्रोडक्ट आप परचेज नहीं कर सकते हो। लेकिन जो international trade की वजह से डोमेस्टिक मोनोपोली खत्म होती है, यानी कि आप चाहो तो अपने यहाँ के प्रोडक्ट परचेज करो या फिर आप जो है अदर कंट्रीज के प्रोडक्ट को भी परचेज कर सकते हो। तो ये कुछ international trade के बेनिफिट हैं। तो international trade यानी कि जब दो या दो से अधिक कंट्री आपस में ट्रेड करती हैं, आपस में गुड्स और सर्विसेज को बाई एंड सेल करती हैं, तो वो एक्टिविटी international trade कहलाती है। ये जो international trade है इसको रेगुलेट करने के लिए, इसको मॉनिटर करने के लिए W T O World Trade Organization की स्थापना की गई थी। Wish you all the best, keep watching.